हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूँ उमर, आपका स्वागत है मेरी किचन में। आप सभी को श्री कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ जन्माष्टमी के लिए स्पेशल कलाकंद की रेसिपी। इस कलाकंद को आप मात्र पंद्रह मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। भगवान जी को भोग भी लगा सकते हैं और अगर आपने व्रत किया है तो आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं। सुपर सॉफ्ट और एकदम दानेदार कलाकंद बन के तैयार होगा और इतना ज़्यादा डिलीशियस है कि कोई नहीं कह सकता कि ये कलाकंद आपने घर में बनाया है। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो झटपट सा सुपर डिलीशियस दानेदार कलाकंद बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है 200 ग्राम पनीर। अगर आप रेडीमेड पनीर नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो एक किलो गाय के दूध को फाड़ के आप उसका छेना भी बना सकते हैं। उसमें से आपका 200 ग्राम छेना आराम से बन जाएगा। अब हमने ये जो बाज़ार वाला पनीर लिया है उससे पहले आप अच्छे से किसी टिश्यू पेपर से पोंछ लें, जिसके ऊपर का पानी अच्छे से सूख जाए। उसके बाद मीडियम साइज़ का जो ग्रेटर होता है ना, उससे आपको इसे कद्दूकस कर लेना है। हाथ से क्रम्बल आप इसे ना करें। कद्दूकस करके लेने से मिठाई में जो टेस्ट है ना, वो ज़्यादा अच्छा आता है। तो मैंने यहाँ पे सारे पनीर को कद्दूकस कर लिया है। एक आध कोई मोटा टुकड़ा रह गया होगा तो उसे हाथ से इस तरह से हम क्रम्बल कर लेंगे। तो अब हम इसमें बाकी के ingredients ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं इसमें ऐड कर रही हूँ डेढ़ कप के जितना milk powder. ये वही milk powder है जो आजकल ब्लू कलर के पैकेट में इजीली मार्केट में मिल जाता है। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ कप लिया है 200 ग्राम paneer के लिए। साथ ही हम इसमें डाल देंगे आधा कप के जितने चीनी। जिस कप से नाप के मैंने milk powder लिया है उसी कप से नाप के आधा कप चीनी ली है और आधा कप ही हम इसमें दूध डाल देंगे। दूध रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब इन सारी चीज़ों को एकदम अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो सीधा कढ़ाई में भी इसको मिक्स कर सकते हैं, लेकिन जो milk powder होता है ना वो बहुत जल्दी तले पे चिपकने लग जाता है, तो इसलिए पहले किसी और बर्तन में इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, उसके बाद हम इसको कढ़ाई में डालेंगे। तो बस एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे कि इसमें milk powder की कोई गुठली ना रहे। चीनी अगर इसमें पूरी तरह से नहीं घुलती है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस milk powder इसमें अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से मैंने मिक्स कर लिया है। थोड़े से चंक्स पनीर के और थोड़े से चीनी के दाने दिख रहे हैं, लेकिन milk powder अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब एक बर्तन को पहले ग्रीस कर लेंगे। जिस भी बर्तन में आप इस कलाकंद को सेट करना चाहते हैं उसको ऑयल या फिर घी से अच्छे से सेट कर लें या फिर इस तरह से बटर पेपर लगा लें। मैं यहाँ पे बर्फ़ी वाली ट्रे ले रही हूँ, आप घर की कोई भी प्लेट या फिर ट्रे या फिर कोई टिफ़िन बॉक्स टाइप का होता है बच्चों का, वो भी ले सकते हैं इस कलाकंद को सेट करने के लिए। तो मैंने यहाँ पे इस पर बटर पेपर लगा लिया है। अब गैस पे मैंने कढ़ाई रखी है, लेकिन अभी इसको ऑन नहीं किया है। सारा मिक्सचर हम कढ़ाई में डाल देंगे, एकदम अच्छे से सूट के डालेंगे, चीनी वीनी जो अच्छे से घुली नहीं है। एक बार सारा मिक्सचर कढ़ाई में डालने के बाद अब मैंने गैस को ऑन कर लिया है। फ्लेम को मैंने लो टू मीडियम पे रखा है। आपको इसको लगातार चलाना है जब तक ये गाढ़ा होना शुरू नहीं हो जाता है। जब तक ये इस तरह से पतला रहेगा ना, milk powder नीचे चिपकने के चांसेस रहते हैं, लेकिन जैसे ही एक बार गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा तो ये नहीं चिपकेगा। तो जब तक ये गीला है तब तक आप इसको लगातार चलाएं और पाँच मिनट में ही आप देखेंगे कि इस तरह से ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। आपको बस इसको लगातार चलाते रहना है जब तक कि एकदम अच्छे से गाढ़ा होना शुरू नहीं हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो मिक्सचर है गाढ़ा होना शुरू हो गया है। जब ये इसी स्टेज तक आ जाए, पाँच से छः मिनट लगेंगे बस इसी स्टेज तक आने तक।
उसके बाद आपको क्या करना है, इसमें एक से दो बड़े चम्मच के जितना घी मिलाना है, क्योंकि हम जो milk powder डाल रहे हैं वो ज़्यादा फैट कंटेंट वाला नहीं है। तो दो चम्मच घी डालने से क्या होगा कि मिठाई में टेस्ट भी अच्छा आएगा, पैन में भी नहीं चिपकेगा और मिठाई के ऊपर एक अच्छी सी ग्लेज भी आ जाएगी। तो अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे लगातार तब तक चला लेंगे जब तक कि ये जो मिक्सचर है वो पैन छोड़ना शुरू नहीं कर देता है और एकदम अच्छे से गाढ़ा नहीं हो जाता है। तो बस आपको ध्यान इस बात का रखना है कि इसको लगातार चलाना है, चलाना आपको इसे छोड़ना नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मिक्सचर थोड़ा सा और गाढ़ा हो गया है और एकदम दानेदार दिखाई दे रहा है। लास्ट में हम इसमें डाल देंगे थोड़े से dry fruits चॉप किए हुए, ये डालना optional है, आप चाहें तो इसको प्लेन भी रख सकते हैं। एक अच्छा सा फ्लेवर लाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा चम्मच इलायची का पाउडर डाला है। अच्छे से मिक्स करेंगे और आप देख सकते हैं मिक्सचर बिल्कुल अच्छे से गाढ़ा हो चुका है। दूध इसमें बिल्कुल भी नहीं बचा है और इसने पैन छोड़ना भी शुरू कर दिया है। हमें इसे बस दो मिनट के लिए और पकाना है जब तक कि बिल्कुल अच्छे से पैन छोड़ना शुरू ना कर दे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सिर्फ दस मिनट हुए हैं, दस मिनट में इसने पैन छोड़ना शुरू कर दिया है। इसी स्टेज तक आने तक आपको मिक्सचर को पकाना है। अगर आप कलाकंद थोड़ा सा गीला गीला रखना चाहते हैं तो गीले में ही उतार लें, लेकिन अगर आप मिक्सचर को बर्फ़ी की तरह सेट करना चाहते हैं तो इसी स्टेज तक आने तक आप इसको पकाएं। देखिए जिस तरह से अब ये पैन छोड़ना शुरू कर दिया है ना, बस इसी स्टेज तक आपको पका लेना है। ज़्यादा ओवर कुक भी नहीं करना है। अगर आप इसको ज़्यादा पका लेंगे तो बर्फ़ी सेट नहीं होगी, जब आप उसको सेट करेंगे तो वो बिखर जाएगी। तो बस जैसे ही ये पैन छोड़ना शुरू कर देगा हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे कढ़ाई में ही थोड़ा सा हल्का सा ठंडा हो जाने देंगे। कढ़ाई बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसको एक से दो मिनट के लिए चला लेंगे और जैसे ही ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा इसे हम ट्रांसफ़र कर देंगे बटर पेपर या फिर ग्रीस करी हुई प्लेट या फिर ट्रे में और इसे अच्छे से लेवल कर लेंगे और इसे सेट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने बिल्कुल अच्छे से इसको सेट कर दिया है। अभी जब ये मिक्सचर थोड़ा सा गर्म ही है तो इसके ऊपर थोड़े से dry fruits चॉप किए हुए लगा देंगे। ये लगाना बिल्कुल optional है, आप चाहें तो इसको इसी तरह से भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन ऊपर से dry fruits लगाने से इसका जो लुक है वो बिल्कुल मार्केट के कलाकंद जैसा आता है। तो मैं इसके ऊपर थोड़े से कटे हुए बादाम और पिस्ता लगा रही हूँ। थोड़ा सा दबा देंगे इसको जिससे कि बर्फ़ी के अंदर मतलब हमारे कलाकंद के अंदर एकदम अच्छे से सेट हो जाए और जब हम इसको काटें तो ये जो dry fruits हैं ये बाहर ना निकलें। अब हम इसे सेट होने के लिए छोड़ देंगे चार से पाँच घंटे के लिए। अगर आपके पास टाइम कम है तो आप एक से दो घंटे के लिए इसको बाहर ही छोड़ दें और फिर दस से पंद्रह मिनट के लिए इसको लास्ट में फ्रिज में रख दें जिससे कि अच्छे से सेट हो जाए। तो मैंने इसको यहाँ पे चार से पाँच घंटे के लिए छोड़ दिया था। कलाकंद बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुका है और हम इसको डीमोल्ड कर लेंगे। बटर पेपर लगाने की वजह से ये बिल्कुल अच्छे से डीमोल्ड हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती है। और आप देख सकते हैं हमारा कलाकंद बिल्कुल परफेक्ट बना है। तो अब हम इसके पीसेस कर लेंगे। तो जैसे मार्केट में चौकोर थोड़े से बड़े-बड़े टुकड़े मिलते हैं ना, उसी तरह से मैं आज इसको कट कर रही हूँ। और जिस तरह से मैं कट कर रही हूँ आपको पता चल रहा होगा कि हमारा जो कलाकंद है एकदम परफेक्ट बना हुआ है।
तो आप चाहें तो इसे छोटे या फिर बड़े किसी भी तरह के पीसेस में कट कर सकते हैं, जैसे भी आपको भगवान जी को भोग लगाना हो या फिर आपको इसको व्रत में खाना हो। ये मिठाई बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। घर में बच्चे हो या बड़े, सभी को बहुत पसंद आएगी और कोई नहीं कह सकता कि ये कलाकंद आपने घर में बनाया है। इसका कलर, इसका टेक्सचर, इसका टेस्ट इतना बढ़िया आता है कि इसके आगे आपको मार्केट का कलाकंद भी फेल लगेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इसको कट कर लिया है, तो चलिए अब इसे जल्दी से सर्व कर लेते हैं। और इसी स्टेज पे मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो यहाँ पे मैं एक बर्फ़ी या फिर एक कलाकंद आपको इस तरह से तोड़ के दिखाती हूँ कि ये कितना सुपर सॉफ्ट और एकदम दानेदार बना है। आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं, भगवान जी को भोग भी लगा सकते हैं। और ये देखिए, है ना एकदम दानेदार लग रहा है ना एकदम मार्केट के जैसा। तो आप भी इस जन्माष्टमी इस झटपट से बन जाने वाले kalakand की रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। और ट्राई करने के बाद ये रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएँ। Thank you so much for watching.